दोस्तों, सैमसंग अपना एक new smartphone Samsung Galaxy M14 5G को लॉन्च करने जा रहा है और इस फ़ोन का लॉन्च से पहले ही सब कुछ बाहर निकल के आ चुका है। इस फ़ोन का फर्स्ट लुक कैसा होगा, ये फ़ोन कितने प्राइस पे आएगा और इस फ़ोन में क्या-क्या चीज़ें मिलने वाला है, इस वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इस फ़ोन का लॉन्च डेट भी बताएंगे। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इस फ़ोन के अगर फर्स्ट लुक का बात करें तो दोस्तों ये फ़ोन बैक साइड से कुछ इस तरीके का होने वाला है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा, जहां की ट्रिपल कैमरा का सेटअप होगा और तीनों ही कैमरा तीन अलग-अलग सर्कुलर कटआउट में दिया जाएगा और एक एलईडी फ्लैश मिलेगा। और ये फ़ोन पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आने वाला है। और इस फ़ोन का बैक लुक है ना, ये सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टीन के जैसा रहने वाला है। वहीं दोस्तों ये फ़ोन फ्रंट साइड से वाटर ड्रॉप नोच स्टाइल के साथ आएगा। साइड का बेजल्स तो ठीक ठाक रहेगा, लेकिन चिन थोड़ा ज़्यादा रहने वाला है। ये फ़ोन फ्रंट साइड से लुक वाइज उतना बढ़िया स्मार्टफोन नहीं होने वाला, बैक साइड का लुक ठीक ठाक रहने वाला है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा और इस फ़ोन में 3.5 पॉइंट mm का हेडफोन जैक भी मिलने वाला है। वहीं दोस्तों ये फ़ोन 6.6 इंच के फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले के साथ आएगा, जो कि एलसीडी डिस्प्ले होगा और ये वाटर ड्रॉप नोच स्टाइल वाला डिस्प्ले होगा। तो डिस्प्ले वाइज फ़ोन ठीक ठाक रहने वाला है। डिस्प्ले में एक चीज़ बढ़िया कि इसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा। वहीं दोस्तों ये वाटर ड्रॉप नोच स्टाइल के साथ आएगा, ये नेगेटिव साइड रहने वाला है और वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस के मामले में बस ठीक ठाक रहने वाला है, क्योंकि अगर एमोलेड डिस्प्ले मिलता तो ज़्यादा बढ़िया होता, लेकिन इसमें एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलेगा तो ये डिस्प्ले वाइज फ़ोन ठीक ठाक रहने वाला है। वहीं दोस्तों ये फ़ोन सैमसंग के एक्सिनोस 1330 प्रोसेसर के साथ आएगा, जो कि एक 5G processor है और ये 5 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पे बेस्ड है। परफॉर्मेंस के मामले में फ़ोन ठीक ठाक रहेगा। नॉर्मल वे में कभी कभार गेमिंग कीजिएगा तो ठीक ठाक चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा गेमिंग या बहुत हैवी गेमिंग कीजिएगा तो हैंग, लेग और फ्रेम ड्रॉप का प्रॉब्लम हो सकता है। वहीं दोस्तों ये फ़ोन 6000 एम एच के बैटरी के साथ आएगा, जहां की 25 वाट के फास्ट चार्ज का सपोर्ट मिलने वाला है। और ये फ़ोन बैटरी डिपार्टमेंट में बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि 6000 एम एच का बैटरी बहुत ज़्यादा होता है। नॉर्मली आपको 5000 एम एच का बैटरी ही मिलेगा और फास्ट चार्ज का सपोर्ट भी मिल रहा है 25 वाट, क्योंकि जनरली सैमसंग इतने फास्ट चार्ज का सपोर्ट नहीं देता है, लेकिन इस फ़ोन में दिया जाएगा। तो ये फ़ोन बैटरी वाइज बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन में तेरह फाइव जी बैंड का सपोर्ट मिलने वाला है, तो फाइव जी कनेक्टिविटी के नज़र से ये फ़ोन बहुत अच्छा होने वाला है। वहीं दोस्तों ये फ़ोन 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरा के साथ आएगा और बाकी का दो दो मेगापिक्सल का कैमरा होगा, जिसमें कि मैक्रो और डेप्थ रहने वाला है। वहीं दोस्तों ये 13 मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा के साथ आएगा और कैमरा वाइज फ़ोन ठीक ठाक और बढ़िया होने वाला है। वहीं दोस्तों ये phone out of the box Android 13 के साथ आएगा।
तो दोस्तों यही सब पूरा डिटेल था ये Samsung Galaxy M14 5G से रिलेटेड जो कि इस वीडियो में आपको बताए हैं। यही सब स्पेसिफिकेशन के साथ ये फ़ोन 17 अप्रैल को इंडिया में लॉन्च हो रहा है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन के अगर प्राइस का बात करें
तो देखिए इस फ़ोन का प्राइस तेरह हज़ार से लेके चौदह हज़ार तक रहने वाला है। चौदह हज़ार से ज़्यादा प्राइस नहीं जाएगा, ठीक है। चौदह हज़ार से कम के प्राइस पे ही इंडिया में लॉन्च होगा।
वैसे दोस्तों जब ये स्मार्टफोन लॉन्च हो जाएगा तो उसके बाद मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन ज़रूर दूंगा कि आखिरकार इस फ़ोन के साथ आपको जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। वैसे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.